कख्षा आठवी, मिश हिंदी, टेम सिक्षन जंकुल की तरब से आप सब का स्वागत है हमारा जो पाठ चल रहा है सात्वा हार की जीत तो आगे के लेक्चर में हमने पेट नमबर 39 पर यहां तक पड़ा था कि क्या कहना है जो उसके बारे में एक बार देख लेता है उसकी रदय में उसकी छवी अंकित हो जाती है तो हमारा जी पाठ है उसमें हमें जो खड़क सिंग नाम का एक डाकू है बाबा भारती नाम के युवग है और उनका गोडा है जो उसको जो भी देखता है वो उसकी छवी उसके मन में अंकित हो जाती है तो बाबा भारती को अपने खोड़े के प्रतिबों लगा होता है वो वंदिर में भजन की तन करते और साला समय अपने ने खोड़े के साथ बिताते हैं और साम को वो उसके पर बैठ कर सवानी करने के लिए भी जाते हैं तो बाबा भारती और खड़क सिंग बहुत दिनों से अपिलाशा थी आज उपस्तिर हो सका हों लेके बौध दिवस्ति छा हती पड़न तु आजे हूं हाजर थाज बाबा भारती और खड़क सिंग अस्तबल में पहुंचे अस्तवल गोडा उने राखवानी जग्या अस्तवल मा बाबा ने गोडा दिखा अस्तवल मा बाबा ने गोडा दिखा आश्चरिय से उसने सहस्त्रो गोडे देखे थे परंत ऐसा बाका गोडा उसकी आखो में कभी ना गुजरा था खड़ंक सींगे बहुँ बढ़ा गोडा जोया आता एक गोडा ने जोईने आश्चरिय छकित धाई जाये एने एक कहीछे कि में आट्लाब दा गोडा जोया छे पड़ा आओ घोडा किया है जोयो ना थी एने एक घोड़ा ने जोया पछी एना मनमा थी एक घोड़ा नी दे छवी एना मनमा थाई रही जाए छे ए जती न थी अने जहरे पड़े एक घोड़ो जो इने बाहा नीकरे छे पछी एने मनमा इविच्छा थेगी होच्छे कि गमे तेम करने बाबा भारती पासे तिहुं आ गोड़ो लाई लेशे तो सोचने लगा कि भाग्या की बात है ऐसा गोड़ा खड़क सिंग के पास होना चाहिए था इतले बाबा भारती ने कहे चे आतो नसीब नी एक वाद छे परन्तु आओ गोड़ो तमारी पास मारी पासे हो जो ये इस साधू को ऐसी चीजों से क्या ला थाई कुछ देर तक आश्चल यह से खड़ा रहा थोड़ी कवाड तो यह एने आश्चल लागे चे थोड़ी कवाड तो यह तिया उपोर रहे चे उसके प्रश्चा तो आप उसके रदय में हलचल होने लगी यह लेके चे एक एना ना मनमा एने थाई छे कहे बालक को सी बाबा जी चाल न देखी तो है लेकर यह महारे कर कर्या है जो अगता है। बाबा जी भी मनुष्य ही थेले बाबा जी पनेक मनुष्य रहता पर अपनी वस्तु की प्रसंसा दुसरे के मुख से सुनने के लिए उनका रदे अधिर हो गया था लेके बाबा भारती जे हता एमने पन एमना घोडा नी प्रसंसा कोई बीचा कोई वेक्ति करे तो पने सामबर माटे बोखूस थाई जता हता एमनेपन गमतू अतु के कोई एमना घोडा नी प्रसंसा करे। घोडेको खोलकर बाहा लेका जोली ने बाहाlles लई गया। घोडावायू बेग में उडने लगा जोडो घुप थेज ह। ती ऊचल देख कहरे ज्यो गोडाने छोड़ीने बाहाला है अवे चीत तरती तक पर आतूर सही जाए छे भार एणि उपर कोई कोई सवारी करे ना माटे तो घोड़े की चाल लेखकर उसके रदय उपर सांप लोट गया एलेके इक गोड़ा नी चाल देखी ने तो एने एमत थाचे किला ववेवाना उपर सवारी करू वह खड़क सिंग एक डाकू जो वस्तु उसे पसंद आजाए वह अपना अधिकार समझने लगता था लेके चेके खड़क सिंग एक डाकू हतो जे वस्तु एक ओखत पसंद आवी जाएं एने लईनज रहतो हतो पसंद आए जो पसंद आवर उसके पास बाहूबल था लेके बौशक्तिशारी हतो और असक बाहुबल था और आदमी भी थे लेके एनी परसे ए पोते शक्सी शाड़ हतो एनी परसे सेना गड़ हतो अने जो जाते जाते उसने कहां बाबा जी मैं यहाँ घोडा आपके पास न रहने दूंगा यह जत्ता जत्ता है बाबा भारती ने केतो जाए छे के हुँ आपकोडो तमारी पास से रहवा दैश नहीं तो बाबा भारती डर गए तो बाबा भारती जेहता इसु थाए छे घपराई जाए छे पछे एमने उंग रथी आउती अने एमने चिंता धाया करे छे अब उन्हें राद को निंद ना आती सारी राद अस्तबल की खयाली में कटने लगती है के पची उंग न थावती आखी राद इरया आखी राद इरया घोड़ा नी नेचा बाहंते हो है छे एनी रखे वाड़ी करवामा मा आखी राद गुजारे छे राया प्रती क्षाण खड़क सिंग का डल लगा रहता था एमने क्षाण एक एक खड़क सिंग नी बीक लागती हती एमने उस हतु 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 कि आवी न मारो खोडो लाई जसे तो परन्तु कई महिने बीत गय और वहन न आया इलेके कितलाक महिनो विती गया पण एहजी सुदी आव संध्या का समय था बाबा भार्ती सुल्तान की पीट पर सवार होकर घुमने जा रहे थे एलेके सांजनों संध्याकार नों समय हतो और बाबा भार्ती इनी पीट उपर बैसी और सवारी करवा जई रहा हता उस समय उनकी आखों में चमक थी इले वक्ते वो खूस अता है रहा है मूख पर प्रसनत आती खूस अता है कभी घोडे के सरीर को देखते कभी उसके रंग को देखते और वहां मन में फूले न समाते देखो एतले ही रहा कातो गोडा ना शरीर ने जोवे काते ना रंग ने जोवे अने जोई अने मनमा ने मनमा खूस थाई जता सहसा एक और से अवाज आई ओ बाबा इस कंगले की सुनते जाना एक बाजू थी अवाज आवे छे अवाज में करूणा थी लेके अवाज माबू धया हाती बाबा ने गोडे को रोक लिया एले बाबा भारती एमनों गोडो उपो राखे छे देखा एक अपाहीज रुक्ष की छाया में पड़ा करा रहा है तो एक रुक्षनी छाया मां पोते एने तकलीफ सती हो एने एमां पीडा तो होई छे तो के छे कि बोले कि क्या तुम्हें क्या कश्ट है और पूछे चे कि तरह सु तकलीफ छे अपाहीज ने हाथ जोड कर कहा एक अपाहीज माना से हाथ जोडी ने कहिऊ कि बाबा मैं दुख्या रहा हूं यह लेके चे कि बाबा हूं बहु दुख्य मानास चूँ मुझ पर दया करो यहां से तीन मिल है यहां थी त्रौंड किलोमेटर चे मुझे वही जाना है घोठे पर चडालो परमात्मा भला करे एले के चे कि तमे मने गोडा उपर चडावीदो भगवान तमारू भलू करसे वहां तुम्हारा कौन है एले कि त्या तमारू कौन छे दुर्खा दतवैत्य का नाम सुना होगा उनका सौतेला बाई एले के दुर्खा दत वैत्य के नाम तमे सांब्लिू हसे हुँ एनो सौतेलो भाई छूँ बाबा भाड्तीने घोडे से उतर कर अपाहीज को घोडे के पर बैठा दिया बाबा भार्ती एक घोडा उपर थी उत्री उत्री ने पिले अपा ही जमान सतो अपंग जने तकलीफ हती एने घोडा उपर 20.30 दे छे और स्वयम उसकी लगाम पकड का धीरी धीरे चले लगे ले पोते एन उचे पकडवानी लगाम हो ए पकडी धीरे धीरे नीचे चालवा ल लगाये लेक्द में इनने जटको लागे छे और लगाम हाथ से छूट गई अनि लगाम हाथ माधी छूटी जाए छे उनके आसरे का ठीका ना रहा जब उन्होंने देखा कि अपाही गोडे की पीट पर तनकर बैठा है ये जोईने अच्छा का कि अपने आश्रे लागे छे कि अपाहीत माणासो तो गोडा उप्रकीत बैठो छे रहो और घोडे को दोडाई लिये चारे लेके गोडाने तो दोडाई वेच्छा रहो उनके मुक्से 22 विसमय और निरासा से मिलती हुई चीख निकल कई वह अपाहीच डाकू खडक सिंग था ये अपाहीच डाकू कण अत हम यहां तक रखते हैं जितना आज समझाया है घर पे पाठे पुस्तक लेकर बैठना और पढ़ाई करना थैंक यू